मैं काफी टाइम से आइपड यूज करते आ रहा हूँ और इन कई सालों में मैंने कई सारे ऐसे एप खोल जो मेरी प्रोड़क्टिविटी को इंप्रूफ किये हैं आज मैं उन सारे एप के बारे में इस वीडियो में आपको बताऊंगा कई सारे ऐसे एप हैं जो की प्रोफेशनल लेवल के अप्लिकेशन हैं वैसे ये वीडियो हर उस आइपड यूजर के लिए जो प्रोड़क्टिविटी बढ़ाना चाहते हैं या सारे एप पेड हैं इन एप के जड़ी आप कुछ ऐसे काम कर सकते हो जिसके लिए आपको PC या लैपटॉप की ज़रूरत पड़ती है तो हो जाए तहियारी पैसा कर्च करने के लिए एग आइज वेल्कम टो गिस महलनिक मैं सिधार ता आप सभी का स्वागत करता हूँ पहला आपल इस्ट में अफिनिटी फोटो अगर आप फोटोशॉप के नाम सुना होगा तो ये आइपड का फोटोशॉप है हाला कि फोटोशॉप अवलेबल है आइपड पर मैं रिकमंड नहीं करता है फोटोशॉप आइपड पर न्यू है पहला रीजन नेक्स्ट वो रेंट बेस सर्विस है ये एप वन टाइम पेमेंट है नॉर्मली इसकी कॉस्स सतरा सौर रुपए के आज पास रहती है लेकिन कभी कोई डिस्काउन ही 50% आउफ भी मिल जाता है अफिनिटी फोटो एपल पैंसिल भी सपोर्ट करता है तो आपको पीसी की तरह अलग से टैबलेट नहीं बाय करने पड़ेगी फोटो टचिंग से लेकर वेब डिजाइनिंग कस्टम आर्टवर्प और भी कई सारे काम कर सकते हो मैं एफिनिटी फोटो को अपने थमनेल डिजाइन करने के लिए यूज़ करता है तो जैसे आप इसका थमनेल देखो को वो डिजाइन क्या हो रहेगा आईपाड पर वर्क करना इतना आसान और इतना कमफर्टेबल है यार पुछ कहने को नहीं Affinity Designer भी Affinity Lineup की app है ये Adobe Illustrator के replacement आइपड पर ये app उन आर्टिस्ट के लिए है जिनको vector design करना हो इस में vector art, work जैसे logo designing, web designing जैसे काम आराम सिखिये जा सकते हैं vector design करना काफी आसान हो जाता अगर आपके पास apple pencil हो इस app की भी कीमत लगए 700 रुपय है लेकिन ये भी off में आपको मिल जाता है ये दोनों app पूरे पैसा वसूल है अगर आप artist हो और आप art सीखना चाहते हो Luma Fusion एक video editing app है ये app 2699 रुपीज के आती है काफी costly है लेकिन इसमें कुछ ऐसे features दें जो कि professional software में मिलते हैं प्रीमियर प्रो एक rent based software है वहीं अगर final कठी बात करें तो one time payment आपको 20-30,000 रुपय देने पड़ते हैं और सबसे बड़ी दिक्कत है कि इन software को चलाने के लिए आपको एक expensive PC या laptop चाहिए होता है लिए में fusion के अची बात यह है कि यह budget iPad नहीं चलता है और iPad Pro यूज करते हो आप तो और बहतर चलेगा multiple timeline, key framing, audio, video effect जैसे लेकर 4K video editor clip करके render करना भी उसमें बड़ा असान है तो यह एक बहुती अच्छी app है अगर आप iPad पर video editing करना चाहते हो तो इससे better option आपको नहीं मिलेगा भी यह application तो याए मेरी दिल जीतली यह app उनके लिए है जिनको art design करना होता है regular basis पे मैं कुछ दिन पहले drawing चुरू किया और मुझे काफी मदद मिल रही इस app को use करके अच्छे अच्छे feature इसमें दिये है इस app में इतनी कम distraction है कि आपको drawing करने में काफी focus रहेगा side में आपको icon नहीं दिये layering जैसे feature से लेकर video को break करने में layer की तरह यह सारे feature दिये है तो मैं definitely इस app को recommend करूँगा अगर आप artist हो और आप art design करते हुए आप बनाते drawing करते हुए तो definitely this app is for you कहीं से भी इसको miss मत करना तुम लोग अब एक ऐसे app की बात करेंगे जो note लिखने के काम आता है यह app सुनने में काफे simple लगता लेकिन ऐसा नहीं है apple pencil का support दिया है notability में जिसको use करके paper open style में आप ipad पर लिख सकते हो किसी भी web link को इस app में image की तरह use किया जा सकता और बाद में उसको edit भी किया जा सकता है इस app में आराम से कोई भी लिखी हुई note को खुजा जा सकता है इस app के search feature को use करके handwritten note को easily professional written document में भी convert किया जा सकता है तो यह app काफी लाबदा है कि उन students के लिए जिनको काफी note write करना होता है या उन professionals के लिए जो की काफी note अपने offices में लिखते रहते हैं बहुत ही simple और काफी helpful application है opener opener app हमें option देता है कि एक file को multiple app के थुरू आप खोल सके जैसे कभी क्या होता है कि आपको आप नहीं समझ में आई या कुछ ऐसी आप जो की उतनी अच्छी नहीं है तो उसके alternative option में आप opener को use करके खोल सकते है इस लाइक open with जैसे हम लोग PC में use करते है open with वैसे यहाँ पी opener आपको open with को option देता आई पैड में तो यह काफी simple app है ज्यादा कुछ में है नहीं लेकिन काफी interesting app है तो अब definitely इसको भी try कर सकते हूँ Yoinks यह app multitasking को steroid पर डाल देता है multitasking iPad ने पहले ही सही काफी बहतर हो चुकी है लेकिन अभी भी काफी limited है multitasking मैं कहता हूँ PC को compare किया जाए इससे तो क्योंकि छोटी screen होने से कई सारे application एक साथ इसमें run नहीं कर सकते हैं तो इस तरी की प्रस्तितिया में Yoinks app काफी helpful है Yoinks app multitasking को और evolve कर देता है जैसे कभी आप कुछ research कर रहे हो web browser ने किसी app पर तो बार बार आपको app switching करने ही पड़ती है किसी भी file हो cut copy paste करने के लिए इस पर इस स्थिति में Yoinks में safe कर सकते हो कोई भी content जैसे document, picture, video या कोई भी file type और बाद में paste कर सकते हो supported app में तो बार बार application switch करने की जंजट से मुक्ती मिल जाए अगर आप Yoinks पाय करते हो तो ये सारे apps मेरे लिए पूरे पैसे वसूल मैं इनको use करता हूँ daily business पर मुझे काफी फायदा मिलता है तो इस वीडियो को यही समाप्त करते हैं अगर कुछ पूछना हो तो बेजी जा कि यार comment में लिखना शुरू कर दो यार मैं हर सवालों के जवाब देने के पूरी कोशिश करूँगा अगर वीडियो पसाए तो हजार वर लाइक दबाओ यार और शेयर कर दो दबा दो कि मतलब हर आइपेड यूजर के घर में ये वीडियो पहुंझे और उनको यार अगर useful लगा हो तो उनको भी काम आ जाए बाकी मैं तो आप लोगे लएसे वीडियो बनाते रहूँगा चैनल पर नहीं होते हैं सस्क्राइब करना बाद भूलो और घंटी भी हिला दे न जिससी कि भाई अगली बार कोई मैं वीडियो बनाते हूँ टेक रिलेटेड तो आपको मिल सके तो जल्दी मिलते अगले टेक वीडियो में नमस्कार दोस्तों